हाय गाइस तो मैं आज आपके साथ एक वीडियो शेयर करने जा रही हूँ। How to straight your curly hair. तो घर बैठे बैठे आप कैसे अपने बाल जो है वो स्ट्रेट कर सकते हो। तो मैंने अपनी मम्मा के बाल जो है वो स्ट्रेट किए थे, उनके बहुत ही curly, frizzy और वेवी hairs थे। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर करूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले हम ऐसे ना सेक्शन बना लेते हैं। तो फिर सेक्शन बनाने के साथ क्या होता है कि बहुत इजी हो जाते हैं जो hairs है ना वो स्ट्रेट करने। आप ऐसे दो तीन सेक्शन बना लो तो एक एक दो दो सेक्शन में से hairs लेके तो फिर आप बहुत ईज़िली अपने जो हेयर है ना वो स्ट्रेट कर सकते हो। तो जैसे मैंने ये हाफ अप अप कर दिए hairs, तो मैंने नीचे से जो छोटे छोटे सेक्शंस लिए तो उसके उस उसके भी मैंने मतलब बहुत ही कम जित इस इसमें ऐसा होता है कि आप जितने कम hairs लोगे उतने ही ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा आपको स्ट्रेटनिंग का। तो मैंने ऐसे ही छोटे छोटे सेक्शन लेके ना ये करना स्टार्ट किया। तो मम्मा के बहुत ही frizzy और curly hair थे, तो मुझे लगभग एक घंटा लग गया। तो आप भी ना ऐसे ही, एक तो मेरे पास क्लिप्स बहुत कम थे, इस इसी कारण मैंने ना मेरे सेक्शन बहुत कम बन पाए, तो मैंने दो सेक्शंस में ही ना वो जो अपना ना वो मतलब काम कह लो कि अपना काम मैनेज किया। तो ऐसे आप लेके ना ऊपर से स्ट्रेट करना स्टार्ट करोगे straightener से। कॉम कॉम हमेशा आपके पास होनी चाहिए, अगर कॉम नहीं होगी तो आपके जो हैंड है ना वो बर्न होंगे straightener की हीट से। तो नीचे भी आपको ध्यान रखना है कि जो जिसके आप कर रहे हो ना hairs strate कर रहे हो ना, उनको भी डायरेक्ट हीट ना लगे, एयर्स की साइड से भी और नीचे की साइड से भी। तो ऐसे ही आप, जैसे मैंने ऊपर बाकी टाई कर दिए hairs, आप भी ऐसे ही ऊपर बाकी जो एक्स्ट्रा हेयर होंगे ना आप उसकी सेक्शंस को ऊपर टाई कर देना। मैंने क्लचर भी यूज़ किया था, तो आप भी ऐसे कर सकते हो। तो एक एक करके आप ऐसे ऊपर से हेयर को नीचे की तरफ straightener के साथ स्ट्रेट करना। जैसे ये एक लेयर ली, इसको दो तीन बार आपको करना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत ही curly और frizzy थे, इसलिए ज़्यादा मतलब स्मूथनेस स्मूथनेस लगा लाने के लिए ना तो फिर ज़्यादा ही करना पड़ेगा। तो ऐसे मैंने ये सेक्शन लिया, इस, इस इसको भी मैंने तीन हिस्सों में डिवाइड किया। तो फिर धीरे धीरे अब प्रेसिंग स्टार्ट हो गई है। तो ऐसे आप एक सेक्शन लेंगे, धीरे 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 करके नीचे की तरफ आएंगे। मम्मा के बाल भी बहुत ही थिन हैं, तो नीचे से तो और ही पतले हैं, तो इसलिए थोड़ा ऐसे लग रहे हैं। तो बस ऐसे ही करते जाना है आपको धीरे धीरे से, तो जो रिज़ल्ट ना बहुत अच्छा आएगा आपको आपका।
तो ऐसे बस आपने सेक्शंस लेने हैं तो उसको ना बस धीरे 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 स्ट्रेट ऐसे बालों को करते जाना। तो फिर अगला स्टेप है कि अगले जो अगला सेक्शन है उसमें से कुछ हेयर्स लेने हैं आपने। जैसे मैंने ये लिए हेयर्स तो इसको भी, इस पार्ट के भी मैंने तीन चार सेक्शन बना लिए थे। तो आपने भी ऐसे ही करना, तीन चार सेक्शन बना लेने हैं, उसमें थोड़े थोड़े हेयर्स लेके आपने फिर स्ट्रेट करना स्टार्ट कर देना है। ठीक है, तो जो रिज़ल्ट है वो अच्छा ही आएगा। तो आप ऐसे बाहर सैलून में जाने की जाना कई बार होता है कि टाइम नहीं होता, फंक्शन बहुत अर्जेंटली आ जाता है, कहीं जाना है तो आप फटाफट से ना, अगर आपको सेक्शंस आते हैं पता हो कैसे करने हैं सेक्शंस, तो इसकी जो मेन विधि होती है कि नीचे को स्ट्रेट करने हेयर्स, वो आपको पता है, तो आप खुद से बड़े आराम से कर सकते हो, किसी और के भी कर सकते हो। मतलब अगर आपके पास स्ट्रेट स्ट्रेटनिंग मशीन है तो इसमें कोई है ही नहीं है आपको कहीं और जाने की। अगर खुद से आपने अपने हेयर्स करने हैं तो भी बड़ी आराम से हो जाते हैं। ऐसे ही सेंटर में से डिवाइड करो हेयर्स, तो उसके आप पीछे से सेक्शंस जैसे ये बनाए ऐसे ही दो तीन सेक्शन ज़्यादा बनाने पड़ेंगे। तो सेक्शन बना के फिर आप धीरे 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 सेक्शंस में से दो तीन डिवाइड और कर लो पार्ट्स, तो बाल जो है वो हेयर्स है वो लेते जाओ लेते जाओ, स्ट्रेट करते जाओ। तो मतलब ये होता है कि टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, पर फिर भी आप कर सकते हो, हो जाते हैं। मेरे तो आप अपने ही खुद के बहुत स्ट्रेट curly hair हैं, तो मैं कई बार खुद ही खुद से ही करती हूँ, कई बार नहीं हमेशा ही। तो आप भी ऐसे ही घर बैठे कर सकते हो बड़े आराम से। तो ये ये वाला सेक्शन भी लगभग होने वाला है। तो मैंने इसी, इसके भी तीन पार्ट्स कर लिए थे और धीरे धीरे आप ऐसे ही पार्ट्स बना के करते जाओ करते जाओ, प्रेसिंग होती जाएगी, स्मूथनेस आती जाएगी हेयर्स में। काम कोई भी मुश्किल नहीं होता, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है, थोड़ी ट्रिक्स आनी चाहिए, इक्विपमेंट्स होने चाहिए, तो आप बहुत ही ईज़िली कर सकते हो। तो ये दूसरी वाली साइड स्टार्ट कर दी है मैंने, उसके भी मैंने पार्ट्स डिवाइड कर दिए थे। तो पहले पहला सेक्शन लिया, उसको नीचे की तरफ लेके आई, किया, पीछे से भी बिल्कुल एकदम जब तक स्मूथ टेक्सचर नहीं आता, स्मूथनेस वाली आपको जो स्मूथनेस पूरी तरह से नहीं दिखाई देती, तब तक आपको उस सेक्शन उस सेक्शन में से उस पार्ट को दोबारा दो तीन बार करना ही पड़ेगा।
तो ऐसे ही मैंने ईयर्स के पास ईयर्स के पास का आपको ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि ईयर्स में से जो है ना वो जो इसकी हीट होती है straightener की बहुत ज़्यादा हीट होती है तो वो यहाँ तो आप कॉटन भी रख सकते हो। कई बार नहीं भी ध्यान रहता ना तो लग सकती है हीट तो कॉटन भी रख सकते हो, नहीं तो बड़े बहुत ही कॉन्शियसली आप ऐसे ही कर सकते हो। तो लगभग हाफ़ तो मम्मा के डन हो गए हो गए थे। तो मैं एक बार से फिर फिनिशिंग दे रही हूँ। ये फ्रंट वाले मैंने स्टार्ट किए हैं अभी। फ्रंट में से भी आपको दो तीन सेक्शन ऐसे लेने पड़ेंगे। तो ऐसे ही सेक्शन के आगे दो तीन पार्ट्स करके तो थोड़े थोड़े hairs लेके स्ट्रेट करते जाएँगे। जैसे ये वेव उठाई मैंने, इसको अच्छे से किया। ऊपर से नीचे तक, नीचे से आपको ना मतलब जैसे रूट्स होते हैं, रूट्स में से आपको करना, अच्छे से करना पड़ेगा। रूट्स में से एकदम हीट अच्छी लगेगी तो धीरे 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 करते हुए नीचे की तरफ़ आ जाओगे। तो नीचे की तरफ़ भी अच्छा जो उसका टेक्सचर है वो आ, आना स्टार्ट हो जाएगा। बहुत आसान है फ्रेंड्स इसको मतलब स्ट्रेट करनी hairs बहुत आजकल तो हर कोई कर ही लेता है। डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स आ गई हैं इसकी मेथड्स आ गए हैं। अब तो लोग अपने curly hairs रखते ही नहीं हैं। अब तो कैरेटिन स्मूथनिंग रिबॉन्डिंग स्ट्रेटनिंग कितने ही ऐसे आ गए हैं, आप करवा सकते हो परमानेंटली वन ईयर के लिए आपके hairs है ना जो वो स्ट्रेट ही रहते हैं। थोड़ी केयर करनी पड़ती है, उसी के शैम्पू कंडीशनर सीरम लगाना पड़ता है ताकि वो ऐसे ही रहें hairs. तो बस आगे भी मैंने उसी सेक्शन को कंटिन्यू किया, करती गई ऊपर से नीचे की तरफ़ एकदम स्ट्रेट टेक्सचर आने के लिए। बस नीचे की तरफ़ आपको hairs को लाना है और अच्छे से स्ट्रेट करते जाना है। फिर नेक्स्ट स्टार्ट कर दिया। नेक्स्ट में से भी आपने फ्रंट के जो है ना बहुत ही अच्छे से करना है, क्योंकि फ्रंट में अगर वेवी से रह गए ना तो फिर पूरी फिनिशिंग ही ख़राब हो जाएगी। आपको फ्रंट वाले hairs बहुत ही अच्छे से एकदम स्ट्रेट लुक देने के लिए अच्छे से करने पड़ेंगे। वैसे तो पूरे ही मतलब अपने पूरे hairs को ही अच्छे से करोगे तो ही अच्छी एक आ, उसका लुक आएगा, पता चलेगा कि हेयर स्ट्रेट किए हैं। लेकिन फिर भी अगर फ्रंट से अच्छे ना तो वेवी वेवी तो वो जो उसकी वेव्स है ना वो फ्लफ़ी सी नहीं रहनी चाहिए। उस उसमें जो फ्लफ़ीनेस है ना वो एकदम निकालनी पड़ेगी straightener से। तो ऐसे मैंने बस सेक्शंस को धीरे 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 करके उसकी वेवीनेस वेव्स निकालनी स्टार्ट कर दी है। तो बस अब उसी का जो आगे दो तीन hairs के पार्ट्स रहते थे वही मैं कर रही हूँ।
लगभग हो ही गया। दूसरी साइड के फ्रंट हेयर ना वही रह गए हैं। एक साइड की तो लगभग ऑलमोस्ट डन हो ही गई है। एक घंटा तो फ्रेंड्स कहीं, एक घंटा तो कहीं नहीं जाता, एक घंटा आप लग जाता है आपको अगर अच्छे से करना हो, करोगे तो। मतलब अगर curly hairs हैं, फ्लफीनेस है, अच्छी सी स्मूथनेस चाहिए, स्ट्रेट लुक चाहिए, सिल्कीनेस चाहिए, तो इतना टाइम तो आराम से लग जाएगा। तो यही बस कंटिन्यू हो रहा है आगे, ऊपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं स्ट्रेट करते हुए धीरे धीरे। नाइन्टी परसेंट तो लगभग एट्टी परसेंट तो हो गए हैं बस। जो नीचे नीचे के बाल होते हैं ना वो इतने अच्छे, मतलब थोड़े रफ से ज़्यादा है ना, तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है। ऊपर वाले तो बहुत आराम से ईज़िली हो जाते हैं। डस्ट क्योंकि ड्राइनेस भी होती है, थोड़े पतले हेयर्स हैं, तो इसी वजह से बस आगे की जो फ्लिक्स हैं वही रह गई हैं, उसको भी आपको बहुत ही ध्यान से करना होगा। एक बार फिर पूरे, एक बार फ्रेंड्स पूरे बाल आप हेयर्स आपके स्ट्रेट हो जाएं तो फिर आपको एक बार फिनिशिंग, फिनिश लुक देनी, देने के लिए एक बार फिर आप स्ट्रेट मतलब ऊपर ऊपर से पूरी लेयर्स एक दो लेकर स्ट्रेट कर देना, ताकि एकदम जो है ना वो फिनिश अच्छी आ जाए बालों में। एकदम पता लगना चाहिए कि यस स्ट्रेट किए हैं, पहले कुछ और लुक थी, लुक बहुत चेंज हो जाती है फ्रेंड्स। जिनके curly hairs होते हैं ना, अगर वो बाल अपने हेयर्स ना स्ट्रेट करवाते हैं या रिबॉन्डिंग या तो उत-, उ-, उनके फेस का ना वो, वो भी बहुत ही पतला सा हो जाता है उनका फेस भी, क्योंकि उनके फेस पे हमेशा curly hairs वाली लुक, लुक को ही हमने देखा होता है ना। तो जब हम स्ट्रेट करते हैं, स्ट्रेटनिंग से एकदम हेयर्स हो जाते हैं ना। तो अब, अब मैं जो सीरम लगा रही हूँ, हेयर सीरम, इससे जो ना अच्छी टिकी रहेगी आपकी प्रेसिंग भी और स्मूथनेस रहेगी बालों में। तो ऐसे बस आपको लेके हाथों में, हल्के हल्के हाथों से आपको ऊपर से नीचे तक लगानी है स्ट्रेटनिंग सीरम। सीरम से ना जो स्ट्रेटनिंग आपकी एकदम टिकी रहती है। तो बस ऐसे ही करके कर देनी है आपको।